हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको frill वाला गला बनाना बताएंगे, जिसके लिए kurti की कटिंग। तो ये हमने नेट का फैब्रिक लिया है, ये हमने इसी कॉम्बिनेशन के हिसाब से लिया है। ये देखिए, इसकी जो चौड़ाई ली है वो हमने साढ़े पाँच इंच ली है। तो ये हमारा चार इंच का बन के तैयार होगा और ये गला बहुत ही अच्छा लगता है बनने के बाद में। तो यहाँ से हम पहले गले की कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से चौड़ाई हम तीन इंच लेंगे गले की, और जो यहाँ से लंबाई होगी वो आप अपने हिसाब से रख सकती हैं कि जैसे कि मैं इसकी जो लंबाई है वो चार इंच रख रही हूँ, क्योंकि इसमें हमारी frill भी आएगी। अब यहाँ से जो हमारी इस यहाँ से चौड़ाई होगी वो भी तीन इंच, एक बॉक्स बना लिया है हमने। अब बराबर करके ही कटिंग करें बिल्कुल। अब यहाँ से हम गोल शेप दे देंगे इसमें, ये देखिए इस तरीके से गोल शेप दे के और इसकी कटिंग कर देंगे यहाँ से। तो देखिए हमने गले की कटिंग कर दी है। अब हम इस गले को बना लेते हैं पहले। तो देखिए आप पहले frill को तैयार कर लेंगे हम। तो frill को तैयार करने के लिए हम निशान लगाएंगे एक इंच पे, ठीक है। एक एक इंच पे हम इस तरीके से निशान लगाएंगे और ये हमें पूरे में ही लगानी है। जितनी भी बड़ी हमारी पट्टी की लंबाई है, हमारी पट्टी की लंबाई है वो तीस इंच है। अब पहले हम इसको मोड़ लेते हैं और हम इसे एक बार ही मोड़ेंगे, डबल मोड़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये नेट है तो इसमें धागे वगैरह नहीं निकलते हैं। और हम इसे उल्टी साइड को मोड़ रहे हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसा मिलता जुलता फैब्रिक है तो आपका गला बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। अब ये हमने तिरछी पट्टी ले ली है। अब इस पट्टी को हम इस तरीके से मोड़ेंगे, ऐसे पहले एक बार सिल लेंगे और सिल के इसको हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए हमने ये इसको सिल लिया है। अब धागे को कट करके और इसे हम गले में तैयार करेंगे। जो एक्स्ट्रा ज़्यादा फैब्रिक दिख रहा है उसको कट करके निकाल देंगे अलग इस तरीके से, ठीक है। अब ये तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने गले को लेंगे जो हमने गला बनाया है, और इसको लेने के बाद अब हम यहाँ पे रखेंगे इसको और silaai कर देंगे। देखिए यहाँ से मैं इसमें आधा आधा इंच कपड़ा दबाते हुए सिल दूंगी इसको। सीधी साइड को रख रहे हैं और उल्टी साइड को मोड़ के फोल्ड कर देंगे। और जो बैक गला होगा उसको आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा बना सकती हैं, मतलब जितनी भी लेंथ में बनाना चाहती हैं। और जो frill होगी वो हल्की सी, मतलब जब स्लीव्स लगा लेंगे तो उसके ऊपर भी उसका बहुत अच्छा लुक आएगा। अब यहाँ से इसको मोड़ के और पूरा कंप्लीट कर देते हैं। तो देखिए इसको कैसे मोड़ना है, ऐसे रखेंगे और बस silaai लगा देंगे इसके ऊपर।
ऐसे मोड़ते हुए पूरे में सिलाई लगाएँगे। तो देखिए हमने गले को अच्छे से तैयार कर लिया है आगे वाले को। अब हम अब इसमें frill लगाएँगे। तो मैंने एक एक इंच पे निशान लगाया था, जो एक इंच बाहर को निकाल के रखना है आपको frill को, ये देखिए। और जैसे कि मैंने आपको बताया है, ये frill है जो हमारी, ये जब बाजू लग जाएँगी तो उसके ऊपर भी इसका थोड़ा सा लुक आएगा। तो एक इंच बाहर निकालते हुए आपको, लेकिन जो गले की हमारी किनारी है उसी के ऊपर घुमाते हुए लेना है और सीधी पट्टी है, मतलब जैसे गोल शेप आई है उसी के अकॉर्डिंग हम, और प्लेटों का मुंह हम ऊपर की साइड कर रहे हैं और जो प्लेट है वो हम करीबन एक इंच की ले रहे हैं चौड़ाई में। एक इंच कपड़ा हम इसके अंदर दबा रहे हैं और ऐसे ही बस आपको आराम आराम से मोड़ते हुए, वरना अगर आपको ऐसे ना हो, डायरेक्ट ना लगा सकें तो आप पहले frill बना लीजिए और frill बनाने के बाद फिर आप इसके ऊपर लगा दीजिए गले के ऊपर। तो इस तरीके से हम इसको लगाते हुए जा रहे हैं, देखिए। लेकिन ऐसे भी बहुत आसान तरीके से लग जाती है। तो ऐसे ही हम यहाँ से भी ऐसे ही लगाएंगे। और आप इससे बड़ी भी frill लगाना चाहती हैं तो आप वो भी लगा सकती हैं। उससे क्या होगा कि जैसे स्लीवलेस kurti है तो स्लीवलेस kurti के ऊपर अगर हम थोड़ी सी बड़ी frill लगाएंगे तो फिर उसमें स्लीव्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत अच्छा लुक आएगा फिर उसका। तो सेम गोलाई वाली साइड से भी ऐसे ही मोड़ेंगे। ये देखिए अब हम ऊपर की साइड आ चुके हैं, कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है। बस आपको जैसे जैसे आपकी शेप है उसी तरीके से आपको चलना है। और जो कपड़ा है उसका ध्यान रखना है कि मतलब छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको कर दिया है कंप्लीट, आप देख सकती हैं। अब हम क्या करेंगे कि देखिए इसके ऊपर लेस लगा देंगे। यहाँ पे जो हमने silaai लगाई थी उसी के ऊपर हम लेस लगाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा ये gala, एक बार ज़रूर ट्राई करें। Kurti में बना सकती हैं आप, इसे बैक ब्लाउज में भी बना सकती हैं, जो आपका पीछे वाला gala होता है उसमें भी बना सकती हैं, गाउन में बना सकती हैं। बहुत प्यारा लुक आता है इस गले का। तो अच्छे से पूरे में लगा लेंगे और एक्स्ट्रा लेस को हम कट कर देंगे। तो देखिए यहाँ से लगा दी है, एक्स्ट्रा को कट करके अलग कर देते हैं। तो देखिए यहाँ से हमारा अच्छे से हो गया है। बनने के बाद में इस तरीके से लुक आ रहा है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यहाँ से थोड़ा सा बराबर कर लें अगर छोटा बड़ा।